कैसे आप सभी आप सभी का स्वागत है Manishometry चैनल पर। मित्रों, आज हम बात करने वाले हैं इतिहास के विषय में। और इतिहास आपने बहुत पढ़ा होगा, बहुत बार उसको याद किया होगा, बार बार आप नाम भूल जाते होंगे। कौन, जैसे मान लो अलेक्जेंडर कनिंघम है, जेम्स प्रिंसेप है, चार्ल्स मैसन है, इन सभी के नाम जो अंग्रेज इतिहासकार हैं, इनके आप नाम नहीं याद कर पाते हो। पेपर में ज़रूर आते हैं, आरओ का एग्जाम होने वाला है, यूपीपी, यूपीएसआई और एसएससी, सीजीएल, हर जगह एक क्वेश्चन जरूर पूछता है। जल्दी से आते हैं, समझते हैं कि ऐसे नाम जो आप भूल जाते हैं आज आप नहीं भूलेंगे। देखिए, कहानी उस समय की है जब कलकत्ता में, जब कलकत्ता में अंग्रेजी हुकूमत थी, जब कलकत्ता में अंग्रेजी हुकूमत थी, कलकत्ता की बात करें तो यहाँ पे जो है ये सत्रह सौ सत्तावन का जो प्लासी का युद्ध है, उसके बाद सत्रह सौ चौंसठ बक्सर का युद्ध होता है। पूरा इतिहास आपने पढ़ा होगा, मैं इसके आगे बताऊंगा। ये तो एक रूपरेखा तैयार कर रहा है इस चीज़ की कि इस समय युद्ध हो गया। प्लासी का युद्ध होता है सत्रह सौ सत्तावन में और बक्सर होता है सत्रह सौ चौंसठ में। मतलब कलकत्ता को जीत लेते हैं अंग्रेज, पूर्णतः जीत लेते हैं और बनाते हैं अपना कार्यालय फोर्ट विलियम को। इसका नाम है फोर्ट विलियम। फोर्ट विलियम को बनाते हैं अपना कार्यालय और विलियम जोन्स को, इसी के नाम से देखो है ये विलियम जोन्स को, जो कि एक इतिहासकार है, विलियम जोन्स को जो कि इतिहासकार है, उसको इस पे बैठा देते हैं न्याय करने के लिए। आप न्याय करिए। और अब न्याय क्यों करना पड़ा इस उनको, क्योंकि सत्रह सौ चौरासी की बात है। सत्रह सौ चौरासी में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना हो जाती है। एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना, एशियाटिक सोसाइटी याद कर लो फटाफट। इसकी जरूरत क्यों पड़ी? क्योंकि भारतवर्ष में दो जगह विवाद चल रहा था। पहला विवाद है सारनाथ। सारनाथ में क्यों विवाद चला, जल्दी सुनो। क्योंकि बनारस का राजा है चेत सिंह और उसका दीवान है जगत सिंह। जगत सिंह जो है जगत मोहल्ला बनाना चाहता है सारनाथ में, वो यहाँ पर खुदाई करवाता है। उसको यहाँ से मिलता है एक बॉक्स जिसको बोलते हैं मंजूसा, मंजूसा बोलते हैं, इसका नाम है उस समय का। बॉक्स में से एक मटका मिलता है, मटके में कुछ हस-, अस्थियाँ मिलती हैं जो किसी की हो सकती हैं, बहुत पुरानी अस्थियाँ मिलती हैं, और एक माला मिलता है, वो भी मोती का होता है।
वो भी काहे का होता है? मोती का माला मिलता है। अब जब बात फैलती है पूरे क्षेत्र में, अफवाह फैल जाती है कि वहाँ बहुत कुछ मिला है, एकदम से लोग भीड़ इकट्ठा कर लेते हैं, तब तक वहाँ आ जाते हैं अलग-अलग तरह के लोग। कुछ जैन आ जाते हैं और कुछ बौद्ध आ जाते हैं। जो बौद्ध कौन है? जो गौतम बुद्ध को मानते हैं। जैन कौन है? जो महावीर स्वामी को मानते हैं या ऋषभनाथ को मानते हैं या पार्श्वनाथ को मानते हैं, जो भी चौबीस तीर्थ कर रहते हैं या हो चुके हैं जैन धर्म में। इसको दो मत में है, एक है श्वेतांबर जो श्वेत वस्त्र धारण करते हैं, एक है दिगंबर, एक है दिगंबर जो निर्वस्त्र रहते हैं, जो आकाश और चारों दिशाओं को अपना वस्त्र मानते हैं। तो ये लोग जो है पहुंच जाते हैं और कहते हैं कि ये जो सारनाथ है ये हमारा स्थान है, क्योंकि श्रेयांसनाथ के नाम से ये बना है। श्रेयांसनाथ कौन है जल्दी से समझो। ये श्रेयांसनाथ जो है, श्रेयांसनाथ जो हैं ये ग्यारहवें तीर्थकर हैं। कौन है? ग्यारहवें। मैंने भी कहा चौबीस तीर्थकर हुए हैं। कितने हुए हैं? चौबीस। ये ग्यारहवें तीर्थकर हैं। कौन? श्रेयांसनाथ। अब ये लोग पहुंचते हैं, ये इनकी किताबों में जो हमारे भारत देश में जो ग्रंथ हैं, जैसे पुराण हो गए, उपनिषद हो गए, वेद हो गए, रामायण, भागवत या अन्य जो हमारे ग्रंथ हैं, है ना, उन, उनको ही हम लोग पढ़ रहे थे। जैन ग्रंथ हो गए, अंगुत्तर निकाय हो गया, है ना, भगवती सूत्र हो गया। अब भगवती सूत्र हो, अंगुत्तर निकाय है, अंगुत्तर निकाय हो गया आपका बौद्ध धर्म का, और भगवती सूत्र हो गया जैन धर्म का। ऐसे बहुत से ग्रंथ हैं, सुत्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक, ये बौद्ध ग्रंथ की हो गए। तो ऐसे हैं बहुत सारे हैं, अंग हैं, उपांग हैं, प्रकीर्णन हैं, ये सब जैन धर्म के हो जाते हैं। तो ये बहुत सारी किताबें हमारे यहाँ अवेलेबल होती हैं, लाइब्रेरियाँ होती हैं, लेकिन आप देख सुनते हैं कि नालंदा को बख्तियार खिलजी जला देता है। जितने विदेशी आक्रांता होते हैं वो हमारे इतिहास को नष्ट कर देते हैं, जला देते हैं, मंदिरों को तोड़ देते हैं, यहाँ तक स्तूप तोड़ देते हैं और खंडहर में तब्दील कर देते हैं। जब तक अंग्रेज आते आते हैं गुप्त काल के बाद, उसके बाद कुषाण काल, कनिष्क काल, कनिष्क जो आता है बहुत से मूर्तियाँ बनवाता है, स्तूप बनवाता है, बिहार बनवाता है। आप देखते होंगे कि जो है कनिष्क के बाद जो है फिर तुम्हारा चालुक्य होते हैं, सोलंकी वंश होता है, सोमनाथ का मंदिर की गजनवी नाश पढ़ देता है, सत्रह बार आक्रमण करता है, सोलहवां आक्रमण होता है सोमनाथ पर, है ना। तो सत्रह बार आक्रमण करता है, एक हज़ार पच्चीस में सोमनाथ को विध्वंस कर देता है, तोड़ फोड़ देता है, लूट कर ले जाता है। जितने भी बाहर कन्नौज को तोड़ देता है, मथुरा को तोड़ देता है, बनारस की स्थिति दयनीय कर देता है। इतना भयंकर तोड़फोड़ करते हैं, लूटते हैं, खसोटते हैं, मारते हैं और हमारी संस्कृति को नष्ट कर देते हैं। इतना जो पाँच सौ नहीं, एक हज़ार एक से लेकर के सत्रह सत्रह सौ सात तक, जब तक औरंगजेब खत्म नहीं हो जाता है, सत्रह सौ सात में औरंगजेब की मृत्यु होती है। इस टाइम पीरियड में समझ लीजिए पूरा टूट, पूरा तोड़ा गया है और खतरनाक तोड़ा गया है। अंग्रेज जब आते हैं तो उनको ये सब स्तूप मिलते हैं और खंडहर मिलते हैं, स्तूप टूटे हुए मिलते हैं, मूर्तियां टूटी मिलती हैं और सब खंडहर के रूप में मिलता है। तो उन खंडहर को ही, उसमें से एक खंडहर है सारनाथ, जहां पर खुदाई स्टार्ट होती है और खुदाई में मिलता है मंजूसा। किसको मिलता है? जगत को और जगत मोहल्ला बनाना चाहता है, चेत सिंह का दीवान है। यहाँ तक आपका ब्रेन चल गया होगा। अब सारनाथ की खुदाई होती, वहाँ से मिलते हैं स्तूप मिलते हैं, कुछ और चीज़ मिलती हैं, कुछ बड़े बड़े ईंटें मिलती हैं जो उसका इस्तेमाल करता है। वहीं विवाद हो जाता है। वो विवाद जब हो जाता है तो जैसा विवाद होता है तो ज़मीन को घेर देते हैं। विवाद हुआ उस समय अलेक्जेंडर कनिंघम के पहले का कोई सैनिक होता है बनारस में, वो अपनी रिपोर्ट लगाता है कलकत्ता में। कलकत्ता में जेम्स प्रिंसेप होते हैं जो ब्राह्मी लिपि को पढ़ते हैं। यहाँ से ब्राह्मी लिपि का एक ताम्रपत्र भी मिलता है। अब ब्राह्मी लिपि का मिलता है तो ब्राह्मी लिपि को पढ़ता है, समझता है, अशोक के शिलालेख भी पढ़ता है। अब यहाँ से अब आता है समय 1835। 1835 ईस्वी में अलेक्जेंडर कनिंघम ज्वाइन कर लेता है कलकत्ता में। वो एक इंजीनियर होता है और वो बहुत ही इस चीज़ में ज़्यादा लेता है इंटरेस्ट कि खुदाई में क्या मिलेगा, अध्ययन में लग जाता है। उसके अंदर का एक जो कीड़ा होता है नॉलेज का, खोजबीन का, वो लग जाता है और 1835 में वो यहाँ पर फिर से उत्खनन कराता है। और जब उत्खनन कराता है तो बहुत चीज़ें मिलती हैं और वहीं से वो, वो ह्वेनसांग का जो बुक होता है और फाहियान की जो बुक होती है, ह्वेनसीयू की और फायू क्यों की, है ना, ये किताबें अलग अलग हैं दोनों की, तो इन दोनों किताबों को लेकर के वो अध्ययन करता है। फिर जितने भी गौतम बुद्ध के स्थान हैं वहाँ पर भ्रमण करता है और फिर रिसर्च करता है। बाकी सभी वंशों का वो निकालता है बाहर ढूंढ करके, ये सब यहीं थे। लोग कहते हैं कि विदेशी, हमारे यहाँ के लोगों ने इसको ख़त्म कर दिया, ऐसा नहीं है, विदेशी आक्रांताओं ने हमारे इतिहास को ख़त्म कर दिया था। वो तो कहो कुछ चीज़ें याद रह गई तो उनको याद है, वेद याद रह गए, मंत्र याद रह गए, उपनिषद याद रह गए, तो उतना जितना कंठस्थ था लोगों के मन में वो बचा रहा। तब भी लोगों की गर्दनें काट दी गई, मंदिरों को तबाह कर दिया गया। बाकी इतिहास आप पढ़ोगे साठ में समझ लीजिए, यहाँ से शुरू होती है। तो चार डेट याद कर लो। पहला सत 1835 में सारनाथ की खुदाई अलेक्जेंडर कनिंघम करता है। 1826 में चार्ल्स मैसन बताता है किसके बारे में, सिंधु घाटी सभ्यता। चार्ल्स मैसन क्यों? क्योंकि ये उस समय चार्ल्स जो मैसन है वो जो है आंग्ल अफगान युद्ध अठारह याद करो, आंग्ल अफगान युद्ध अठारह में हुआ है पहला। उसी समय चार्ल्स मैसन वहाँ का सैनिक होता है और वहाँ पर वो खोजबीन में लग जाता है, वहाँ के टीलों सिंधु घाटी सभ्यता, ठीक। और दक्षिण भारत में जाता है रॉबर्ट्स ब्रूस फुट, नाम याद करो, Roberts Bruce Foote, Roberts Bruce Foote. ये कौन है? ये तुम्हारा जीएसआई है, जियोलॉजिकली सर्वे ऑफ इंडिया, मतलब भूगोल वेत्ता है। ये वहाँ के पाषाणकालीन सभ्यता को निकालता है और वहाँ से पहली कुल्हाड़ी निकालता है, हैंड एक्स, ठीक। आओ फटाफट देखो क्या क्या पढ़ना है आपको। विलियम जोन्स के बारे में पढ़ना है। सबसे पहला पॉइंट, एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कब किया? सत्रह सौ चौरासी। ये है विलियम जोन्स, सत्रह सौ छियालीस में पैदा हुआ था, सत्रह सौ चौरानवे में मृत्यु हो गई। इसने कलकत्ता मदरसा बनवाया था सत्रह सौ इक्यासी में। सत्रह सौ इक्यासी में कलकत्ता मदरसा क्यों बनवाया इसको? ये मुस्लिम का इतिहास जानना चाह रहा था।
भारत में इन्होंने क्या बनाया? मुस्लिम इतिहास के लिए इसको खोजा और इसको खोला और अध्ययन किया और डिस्कशन किया, इसलिए वहाँ के बारे में जानकारी, वहाँ मौलवी बुलाता था और यहाँ पे जो मीटिंग होती थी वहाँ से इनके ग्रंथ से निचोड़ निकालता था। जोनाथन डंकन जो है, इन्होंने एक संस्कृत विद्यालय खोला। कहाँ? सत्रह सौ इक्यानवे, दस साल बाद। यहाँ से इन्होंने संस्कृत में चूंकि ग्रंथ होते थे, उपनिषद होते थे, तो इसने संस्कृत के लिए सोचा इनकी भाषा क्या है, जो सनातन सभ्यता है, हिंदू कल्चर है, इन लोगों ने कौन से ग्रंथ पढ़े हैं, इनके ईश्वर क्या है, क्या है इनकी थ्योरी। उस थ्योरी को समझने के लिए सत्रह सौ इक्यानवे में वो संस्कृत विद्यालय खोलता है। वही संस्कृत विद्यालय बाद में 1970 के चौहत्तर के आसपास वो जो है संपूर्णानंद विश्वविद्यालय में तब्दील हो जाता है, चेंज हो जाता है, संपूर्णानंद विश्वविद्यालय। तो चार पॉइंट, तीन पॉइंट याद रखना है विलियम जोन्स के बारे में। पहला, एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किया था सत्रह सौ चौरासी में। दूसरा, कलकत्ता मदरसा सत्रह सौ इक्यासी में, और इस यह संस्कृत विद्यालय सत्रह सौ इक्यानवे। तीन डेट याद रखो, सत्रह चौरासी सोसाइटी, कलकत्ता मदरसा सत्रह सौ इक्यासी, ये वही समय है। कौन? वारेन हेस्टिंग्स आता है सत्रह सौ तिहत्तर में, है ना, सत्रह सौ चौरासी तक। अब देखो, चार्ल्स मैसन, ये वो आदमी है जिसने सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में बताया। ये 1800 में आता है, अठारह सौ तिरपन में खत्म हो जाता है। ये तिरपन साल जिंदा रहता है। अठारह सौ उनतालीस में आंग्ल अफगान युद्ध होता है, पहला आंग्ल, उसी समय ये सिंधु घाटी के बारे में बताया। 1826 में गया है, युद्ध इस समय हुआ है, तब तक ये भूमिका बनाया है, क्योंकि आंग्ल सिख युद्ध भी हुआ इसके पहले, आंग्ल सिख युद्ध। अगर डेटा ये सब बताएंगे बाद में आपको, पहले समझ लो, एक ब्रीफ लो कि इतिहास कैसे शुरू हुआ। तो ये जाता है सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में बताता है, उसी समय युद्ध हो रहा होता है, ठीक है। आंग्ल सिख युद्ध और आंग्ल अफगान युद्ध पहला होता है। अलेक्जेंडर कनिंघम को बहुत अच्छे से पढ़ना है, इसने क्या क्या काम किया। 1814 में इसका जन्म होता है, अठारह सौ तिरानवे में इसकी मृत्यु हो जाती है। सबसे पहला 1835 में इसने सारनाथ, सारनाथ 1835 में इसने सारनाथ, सारनाथ में की खुदाई कराई। उसमें क्या मिला? भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षक विभाग का जनक कहलाता है। सबसे पहला पॉइंट, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षक विभाग का जनक कहलाता है और बौद्ध धर्म का उद्धारक कहलाता है। अठारह सौ सत्तासी में इसको जो है knight commander of India empire की उपाधि दी गई और 1871 में, 1871 में ये जो है भारत का प्राचीन भूगोल लिखता है अठारह सौ इकहत्तर में। और आप समझ लो यही अठारह सौ इकहत्तर समय है जब इसको, इसको भारतीय पुरातत्व विभाग का अध्यक्ष बनाया जाता है, प्रेसिडेंट भी बनाया जाता है भारतीय पुरातत्व विभाग का। देखो अब ये सारनाथ का विस्तृत उत्खनन कराया, उसमें क्या-क्या मिला। एक तो धमेक स्तूप मिला, ये धमेक स्तूप है। सांची का स्तूप मिला, ये सांची स्तूप में आपको आनंद और उपाली की बात मिलती है। आनंद और उपाली जो, ये कौन है? ये गौतम बुद्ध के शिष्य हैं। आनंद ने क्या लिखा है? सुत्त पिटक लिखा है, सुत्त पिटक लिखा है। और उपाली ने क्या लिखा है? अभिधम्म, ओ, विनय पिटक लिखा है। क्या लिखा है? विनय पिटक लिखा है।
ये ये लिखा है तुम्हारा उपाली ने। ये चौखंडी स्तूप में क्या लिखा हुआ सब पता है। देखो इसमें पांच प्रकार के जो है अलग-अलग वर्ग, पांच भिक्षुओं को उन्होंने शिक्षा दी थी। कौंडिन्य नाम के ब्राह्मण को भी ज्ञान दिया था। इस धमेक स्तूप याद रखिएगा, धमेक स्तूप कहाँ है? सारनाथ में है। सांची का स्तूप तुम्हारा जो है मध्य प्रदेश में है, है ना। और सारनाथ धमेक हो गया। चौखंडी का स्तूप कहाँ है? सारनाथ में है। इनकी यात्राएं हुई। इनको अठारह सौ इकसठ में कैनिंग ने आर्कियोलॉजिकली सर्वेक्षक बनाया। अब सुनो ढंग से, अठारह सौ इकसठ में कैनिंग ने आर्कियोलॉजिकली सर्वेक्षक बनाया। इन्होंने फिर उसके बाद खोजना शुरू किया। बासठ में वैशाली को खोजा, तिरसठ में श्रीबस्ती को खोजा। खोजा मतलब पहले से थे, इन्होंने जाकर के वहाँ पर उत्खनन कराया, वहाँ ढूंढा, बस ऐसा ही सब थे पहले से। चौंसठ में तक्षशिला जाता है, वो कौन है? जो चाणक्य जहाँ थे, आपको पता है सबसे पुराना विश्वविद्यालय है जो झेलम और सिंधु नदी के बीच में है। झेलम और सिंधु नदी के बीच में है तक्षशिला, जहाँ चाणक्य थे, चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु। अठारह सौ इकहत्तर में लॉर्ड मेयो ने भारतीय पुरातत्व विभाग बना दिया और इसी को इन्होंने पहला, इनको पहला अध्यक्ष बनाया। किसको? अलेक्जेंडर कनिंघम को। महाबोधि किताब लिखी इन्होंने, महाबोधि किताब लिखी। अब बात करते हैं, इतनी कहानी हो गई, ठीक। अब इसके पहले की भी कहानी है। इसके पहले कहानी ये है बच्चों कि अठारह सौ अठारह में और अठारह सौ बीस में उसी समय कहानी शुरू हो जाती है, क्योंकि अंग्रेज जो है अधिकतर क्षेत्रों में शासन स्टार्ट कर चुके होते हैं। इसीलिए इस टाइम पीरियड में अगर बात करेंगे हम लोग तो कोपेनहेगन एक जगह है, कोपेनहेगन। ये कोपेनहेगन में, ये डेनमार्क में है, डेनमार्क। अब कोपेनहेगन डेनमार्क की कैपिटल कोपेनहेगन में जो है मीटिंग होती है, एशियाट, एशियन हिस्ट्री की जितनी भी चीज़ें मिलती हैं पूरे विश्व में यहीं पर स्टार्ट होता है। और जे थॉमसन नाम का एक आदमी होता है, जे थॉमसन, जे थॉमसन नाम का एक आदमी होता है जो नेतृत्व करता है और डिसाइड करता है कि जो भी चीज़ें मिली हैं वो उसको तीन पार्टों में बांट देता है। एक बांट देता है पाषाण काल, जिसको त्रिगुणी विभाजन कहते हैं। आपने क्वेश्चन पढ़ा होगा कि त्रिगुणी विभाजन कौन किया था, तो जे थॉमसन। ये कौन है? ये नेतृत्व करता है उस टीम का जो डेनमार्क के कोपेनहेगन में बनाई गई है, जो पूरे विश्व के पुरानी चीज़ों को संजो के लाते हैं। आ, आगे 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 पीछे काम होता है। जो भी इनके टीम मेंबर हैं वो अलग अलग देशों में जाते हैं, वहाँ से सर्च करते हैं और ला के अपना मटेरियल सबमिट करते हैं, फिर उस पर अध्ययन होता है। कार्बन डेटिंग की तरह सी चौदह पर इसका आविष्कार हो चुका होता है, कार्बन डेटिंग है ना, सी चौदह। तो पहला तोड़ता है पाषाण काल, दूसरा में ताम्र लाता है, ताम्र पास ताम्रकाल, और तीसरा लाता है तुम्हारा कांस्य युग, ऐसे बांटता है। और चौथा जब भारत देश का इतिहास निकल आता है तो वहां से आता है लौह युग। ये है इसका इतिहास। अब हम बात करेंगे पहला टॉपिक की। ये कौन किया विभाजन? ये किया जे थॉम्सन ने किया त्रिगुणी विभाजन। याद रखिएगा, इसी को हम लोग पढ़ेंगे अगला चैप्टर। ये इतिहास था, सारनाथ की खुदाई हो गई, वहाँ से अवशेष मिल गए, गौतम बुद्ध का आ गया, महावीर स्वामी का आ गया, अलेक्जेंडर कनिंघम ने पूरी किताब निकाल दी, भारत का भूगोल और बहुत सारी चीज़ें निकाल दी, महाबोधि निकाल दी।